हाई फूडीज कैसे हैं आप सभी उम्मीद करती हूं सभी ठिक ठाक होंगे एक दुम टिप टोक मज़े में आज की जो रेसपी है बहुत ही कमाल की जैसे के आपने थमनिल में देखी लिया है तो आज बन रहा है विंटर फूट ट्राइफल जो के बहुत ही जबर्दस और डिल है और चलते हैं और चलके इसको बनाते हैं और बहुत सारी टिप्स भी आप लोगों को इसमें दूंगी तो वीडियो को बिल्कुल स्किप्ट नहीं करना है और मेरे रिक्वेस्ट है मेरे निव सब्सक्राइबर से जो भी मेरे चैनल को फास्ट टाइम देख रहे हैं इसे एक इसका जो है वो इसमें डिसोल्व हो जाए अच्छे से तो वो कर लेंगे इसमें और इसके साहसत यहां पर मैंने ले लिया है हाफ के जी के करीब दूद जो के खुला दूद है पैकेट वाला दूद यूज नहीं कर रही हूँ और यहां पे हाफ कप के करीब चीनी चीनी अच्छे से दूद के अंदर डिजोल्व हो जाएगी तो हमारा जो हमने जो पेस्ट बना कर रखा था अपनी कस्टड पाउडर और दूद का वो इसमें आड करते जाएंगे कस्टड को बनाना बेहद असान है बहुत जल्दी बन जाता है कोई मुश्किल वाली बात नही ठीक है तो हमारा वो हो चुक है उसको हम ठेड़ा करने के लिए रख देंगे और यहां पर मैंने पांच किसम के फूट्स जो हैं वो यूज कर रही हूं अंगूर है सेब है नरंगी है मर पास ओरेंज और इसके साथ सब बनाना है और अनार है और यह सब जो है वो सीजनल आप इसको बनाए इंज्वाए करें यह भी बहुत कम मालक डिसर्ट में से एक डिसर्ट है और यहां पर कटिंग हो चुके हैं तो अब बारी आती है हमारी जो है ना असेंबलिंग की और इसके साथ साथ जो है वो तमाम इसको मैंने फूट्स को क्या कर लोंगी मिक्स कर लों और उसमें आप क्या करेंगे जैसे आपने फूट इस पर डैकूरेशन गयरा करनी है तो पहले से इसके पीसी निकाले और फिर इसके बाद इसन तमाम जैली को स्क्वेर में काट लें कटिंग कर लें उसकी तो यहां पर पहले हम जो है वो जैली की अपने जो हमने इसमें डिवाइड कर लूँगी और चैली के अंदर आप बहुत सारे कलर्स हैं आप जो लाइक करते हैं वही कलर इसमें यूज कर सकते हैं और बिल्कुल भी जल्दी से यानि कि बहुत काम नहीं है इसमें बहुत जल्दी बनने वाला यह वैसे आपको लग रहा होगा कि बहुत अच्छा लगता है तो एक प्लेट में इनकाल लूँगी दोनों जैली इसको जो के बहुत अच्छे से जम चुकी थी और जैली को बहुत असान है पानी थोड़े से बानी उबलते में आप इसको पैकेट को डाल दें और फिर किसी बरतन में इसको फ्रीज में ठंडा करने तो यह जम जाती तो इसका भी बनाना बहुत असान है कोई मुश्किल बात नहीं तो अब हमारा जो फ्रूट केक है मुसको जो है बेस में रखेंगे जो केक फ्रूट है उसको डाल लूँगे और उसके बाद में डाल दूँगी कस्टड यह स्टोबरी फ्लेवर था आप वनेला या बनाना कोई भी जो अवेलिबल इजी आपके वो हो वो आप ले सकते हैं तो केक पे बहुत अच्छे से अपनी जो स्टॉबरी कस्टड है उसको मैं जो है मेरे कस्टड को ठंडा किया था काफी देर तक और इसके बाद जो है वो जैली एट कर देंगे और इसी तरह तमाम के तमाम फूट से एट कर देंगे तो अब एड़ कर देंगे हमने जो अपना फूट मिक्स किया देखें कितना माशाला माशाला अच्छा लग रहा है ना फूट और तमाम फूट से मैंने आपको बताया कि बहुत नैच्छृल सा बहुत नैच्रल सी स्वीट है यह बहुत जबरदस माशाला तो इसी तरह करेंगे हम अपनी लेयर्स बनाते जाएंगे लेयर बाय लेयर तमाम चीज़ों की और इसके बाद जो हमने कटिंग की थी जैली उसको यह जो जो लेयर्स न जाएंगाने मे वो भी लगा देंगे तमाम और एंड में हम इसको डेकुरेट कर देंगे बचों की तो बहुत ही ज्यादा फिवरिट होती है ये बचे बहुत शुक से खाते हैं इसको और इतनी मज़े की बात है कि देखें हर चीज में आ जाती है फ्रूट्स दूद यूज हो रहा है केक यूज हो रहा है जैली यूज हो रही है जैली तो बचों की मोस फेवरिट होती है बचे बहुत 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 पसंद करते हैं जैली को खाना अगर आपके पास फूट्स अवेलिबल ना हो तो आप केक और जैली के साथ 20 को बना सकते हैं सिंपल में भी बना सकते हैं और बहुत ही असान ऐसे बनाना देखे कितनी जल्दी से बन गई है तो इसी तरह हमारी जो लेयर्स हैं तकरीबन कम्प्लीट होने वाली है फूट्स जो था बच गया वह भी इस पर एड़ कर देंगे उसके बाद हम अपने केस्टोड को एड़ कर देंगे देखे कितना माशालला कलरफुल सा ये फूट ट्राइफल हमारा रेडी हो चुका है माशालला बिल्कुल जैसे आप रेस्टरंस या फिर खाते हैं ना शादी पर किसी की शादी होती तो भी ये स्वीट बहुत जादा यूज की जाती इन पाकिस्तान यह देखें माशालला कस्टर को बहुत जादा गाडा ने करना है क्योंकि हमेशा कस्टर ठंडा होने के बाद भी तिक हो जाता है तो आपको बहुत जादा थिक नहीं करना है तो फिर आप ना डाल नहीं पाएंगे और इतनी ही उसकी जो होनी चाहिए आपकी कस्टड इतना ही होना चाहिए पतला ताकि अब जब आप इसको फ्रीजर में रखके ठंडा करेंगे तमाम चीज़ों के साथ वो खुद बहुत लेवल पर आ जाता है तो ये इस बात का ध्यान रखना है आपको कि आपको बहुत ज़दा गाड़ा भी नहीं करना है इसको ये देखें माशालला माशालला सुभान अल्ला तो इसको मैं थोड़ा सा सेट कर लूँगी बाउल में और जो कटिंग करके रखी हुई थी हमने जैली उसको हम इस पे लगा देंगे एस डेकुरेटिड डेकुरेट कर देंगे यहां पर अपनी जैली के साथ इसको माशालला देखें क्या बात आपको यह विंटर फ्रूट ट्राइफल बहुत अच्छा लगा होगा तैंक यू सो मच अल्ला हाफेज